प्रिय विद्यार्थियों को मेरा नमस्कार। आज हम प्रश्नमाला फर्स्ट के सेकंड भाग के साथ मैं आपके बीच उपस्थित हूँ। डियर स्टूडेंट, मेरा मानना है कि आपने मेरे द्वारा जो पहले पार्ट में जो पांच जो परिभाषाएं मैंने आपको बताई थी, फाइव डेफिनेशन मैंने आपके बीच में जो रखी थी, उसको आपने बहुत अच्छे से तैयार कर लिया होगा, क्योंकि उन परिभाषाओं का उपयोग हम आने वाले प्रश्नों में यहाँ पर करेंगे। और प्यारे विद्यार्थियों, उन परिभाषाओं को आप लिखते चलें और समझते चलें, क्योंकि एक पार्ट का दूसरे पार्ट के साथ सामंजस्य है। उनका पहले पार्ट को अगर आप अच्छे से तैयार करोगे तो दूसरा पार्ट बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। और जिसने, मेरा मानना है कि आप लोग बिल्कुल देख रहे हो, बहुत अच्छे से समझ रहे हो, तो आपको कोई परेशानी आने वाली कोई बात नहीं है। अब आज शुरू करते हैं। आज का जो हमारा महत्वपूर्ण, बहुत महत्वपूर्ण जो कि टॉपिक होने वाला है, उसकी जो मुख्य प्रमेय, और वो प्रमेय है यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, यानी यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के नाम से भी इसको हम समझते हैं। और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का कहती है कि दो धनात्मक पूर्णांक। अब आपके जहन में ये बात आ गई अच्छे से, आपके जो माइंड है वो क्लिक कर गया कि सर ने पूर्णांकों की बात की थी जिसमें ऋणात्मक, धनात्मक, जीरो सब। अब इसमें क्या है, धनात्मक पूर्णांक की बात कर रहा है तो ऋणात्मक हटा दो, यानी माइनस वाले नंबर यहाँ पर नहीं आएंगे, यानी किसकी बात करेंगे, शुद्ध प्लस की। तो यहाँ पर दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर, ये ए और बी क्या है, धनात्मक पूर्णांक। अब धनात्मक पूर्णांक का अर्थ हो गया आपके पास माइनस को हटाना है आपको, प्लस प्लस को लेना, वन टू थ्री फोर फाइव कुछ भी आ सकता है वहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर, और जीरो भी इसके अंदर सम्मिलित है, ये ध्यान रखना। अब आगे चलो, दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या, अब पूर्ण संख्या आ गई। अब पूर्ण संख्या तो आप जा, <laughs> जानते हो, मैंने बताया था प्राकृत संख्या के बाद में पूर्ण संख्या, वे संख्याएं जो जीरो से प्रारंभ होती है। अब पूर्ण संख्या में कौन कौन सी, क्यू और आर विद्यमान है। लो, जो क्यू और आर का जो मान होगा वो जीरो से लेकर <coughs> अनंत तक जो संख्या है उनमें से ही मान इसका होना है, यानी माइनस की बात यहाँ पर इन दोनों लाइनों में मना कर दी गई है, ध्यान रखना। दिए रहने पर इसमें कहा है कि दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या क्यू और आर विद्यमान है कि ए बराबर B Q plus R, A बराबर बी क्यू प्लस आर. अब आप कहोगे सर ये क्या प्रॉब्लम आ गई, ए बराबर बी क्यू प्लस आर. ये ध्यान रखना, जैसे हमने कक्षा एट्थ में भी नाइन्थ में पढ़ा है, भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। तो आप ये मान के चलें कि भाज्य, ये ए को आप भाज्य मान लें, क्या मान लें, भाज्य। इसको मान लें बी को भाजक, भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल।
जो अगली कंडीशन आ रही, क्योंकि भागफल और आर को क्या मान लेते हैं हम, शेषफल, ये मान के चलना आप। जो कक्षा आठ के अंदर और कक्षा नौ के अंदर हमने ये शेषफल प्रमेय के नाम से समझी थी वहाँ पर, और यहाँ पर भी आगे आएगी प्रश्नावली में, वहाँ पर हम बात करेंगे इसकी डिटेल से। तो आप ये मान के चलना कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर ये किसको किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये आपके यूक्लिड विभाजन प्रमेय का को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब इसने कहा कि जो आर की वैल्यू है, ये आर आर का मान जीरो से बड़ा और जीरो के बराबर, और बी से क्या होता है, छोटा होता है। ये ध्यान रखने वाली बात है। क्यों? क्योंकि ये आर को हमको लास्ट में जब भी हम सवाल करेंगे तो शेषफल हमको जीरो प्राप्त करना है, और जीरो प्राप्त होगा तभी हम सवाल की समाप्ति की घोषणा वहाँ पर करेंगे। अब आप कहोगे सर इस प्रमेय का उपयोग क्या किसके लिए करना है, तो इस प्रमेय का उपयोग हमको एच सी एफ निकालना है। क्या निकालना है आपको, एच सी एफ निकालना है, <coughs> यानी मसपा आपको यहाँ पर निकालना पड़ेगा। और मसपा जब आपसे पूछेगा तो आप मसपा निकालने की जो विधि है आपके पास, वो आपके पास विधि आपके पास आ गई यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। वापस इसको समझ ले, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का कहती है कि दो धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक यानी पॉजिटिव पूर्णांक आपको बता रखा है मैंने इंटीजर नंबर, यानी धनात्मक ऋणात्मक की बात ही छोड़ दो आप, ऋणात्मक इसमें होगा ही नहीं। तो दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी, ये ए और बी कहाँ से आएगा, पूर्णांक से, और कैसे होंगे, धनात्मक होंगे, दिए रहने पर ये आपको मिलेंगे। जैसे आपसे कहेगा पैंतालीस और नब्बे का क्या निकालो, एच सी एफ निकालो, तो पैंतालीस और नब्बे क्या है, धनात्मक पूर्णांक है, ये मान के चलना। ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या क्यू और आर विद्यमान है। अब आपके पास दो संख्या आपको निकालनी पड़ेगी, बड़ी संख्या में छोटी संख्या का जब भाग लगाएंगे तो भागफल और शेषफल आएगा। वहाँ पर मैंने इसको कहा कि क्यू को आप भागफल के रूप में और आर को आप शेषफल के रूप में यहाँ पर समझे। आर विद्यमान है तो ए बराबर बी क्यू प्लस आर. तो ये जो आपकी जो दो लाइनें हैं, ये दो लाइनें आपको पूरी प्रश्नावली एक दशमलव एक पूरी करेगी। ये दो लाइनें आपको अच्छी तरीके से याद करनी है। <coughs> लग रहा है कि सर ये थोड़ी लाइनें अटपटी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप इसको <coughs> इस तरीके से याद करें कि दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर, क्या दिए रहने पर, धनात्मक पूर्णांक, कौन, ए और बी, ए और बी दिए रहने पर एक ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या क्यू और आर विद्यमान है जहां ए बराबर बी क्यू प्लस आर, और आर का जो मान है ये तो जीरो के बराबर भी हो सकता है, जीरो से आ, क्या कहते हैं, जीरो से क्या होगा, बड़ा होगा आर का मान, और बी से क्या होगा, छोटा होगा। ये आपको ध्यान रखना है। अब बढ़ते हैं प्रश्नों की ओर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, प्रश्नमाला एक दशमलव एक की बात मैं कर रहा हूँ। यहाँ पर उसने कहा है कि आपको जो तीन आपको प्रश्न दिए हुए हैं, इन तीनों प्रश्नों के एच सी एफ निकालने हैं और आपके पास जो विधि होगी वो कौन सी होगी, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम, यानी यूक्लिड विभाजन प्रमेय के द्वारा आपको एच सी एफ निकालना है। और एच सी एफ निकालने के लिए आपके पास तीन प्रश्न यहाँ पर आपका इंतजार कर रहे हैं। तो पहले प्रश्न पर बात करेंगे। ये पहला प्रश्न हम हल कर रहे हैं, फर्स्ट वाला। अब फर्स्ट वाला प्रश्न जब हल कर रहे हैं तो सबसे पहले इसने कहा कि कौन सी विधि से हल करना है आपको, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम यानी यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लिखनी है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का क्या है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का आप लिखोगे दो धनात्मक, दो धनात्मक पूर्णांक, दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर, दिए रहने पर, रहने पर एक ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या, अद्वितीय पूर्ण संख्या Q और R विद्यमान है, विद्यमान है कि A बराबर बी क्यू प्लस आर, ये आपके पास है। और आपको ये भी पता है कि जो आर है वो क्या है, उसकी कंडीशन भी मैंने आपको वहाँ पर लिखा रखी है। तो उसको इतना, ये तो आपको लाइनें आपको लिखनी ही पड़ेगी। कई बार मैंने देखा है कि बच्चे क्या करते हैं, सीधा यहाँ से शुरू करते हैं, यहाँ से ए बराबर B Q plus R. Actual में पूछ क्या रहा है, वो पूछ रहा है यूक्लिड विभाजन प्रमेय का उपयोग करके आपको क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है। तो भाई साहब आपको यूक्लिड विभाजन प्रमेय का को तो वहाँ पर लिखना ही पड़ेगा। और जब आप लिखोगे तो आपको वो जो कॉपी जांच करने वाले जो हमारे सर हैं, टीचर हैं, उनके दिमाग पे एक बहुत अच्छा इंप्रेशन जाएगा कि बच्चे ने बिल्कुल हमको प्रमेय लिख के और प्रमेय को यहाँ पर बताया। अब इस प्रमेय का उपयोग करना है। यहाँ पर आपके पास पहले में 135 और 225 है, यहाँ पर इन दोनों में क्या दिया हुआ है आपको, दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर, ए और बी, ए का मतलब कोई सा मान लो जो बड़ा है उसको ए मान लो, छोटे को क्या मान लो, बी मान लो। तो यहाँ पर क्या है, 225 बड़ा है किससे, 135 से। अब करना क्या है, ए, ए को क्या मान लिया हमने, 225 मान लिया। लो भाई 225 बराबर बी क्या है यहाँ पर 135। अब क्या करेंगे, इस 135 का भाग 225 में लगा दो, ये इसके पैरेलल चलने दो, 135 और ये 225, यानी 135 में 135 का भाग 225 में लगाएंगे तो 135 एकम 135, बचा कितना, 5 में से 5 गया तो 0, इधर से 12 में से 3 गया तो 9, नब्बे बच गए आपके पास, तो आप कहेंगे पैंतीस क्या है ये, ये भागफल है, मैंने इसको भागफल के रूप में इंकित किया था, तो यहाँ पर इंटू एक प्लस कितना है यहाँ पर नब्बे, ये नब्बे, ये शेषफल है, ये भागफल है। अब इन दोनों में से ये बड़े नंबर कौन है, इन दोनों में से बड़ी संख्या 135 है, 135 आगे आ जाएगी, नब्बे यहाँ पर आ गई। अब वही नब्बे का भाग 135 में देना है, लो भैया नब्बे है, 135 में भाग लगा दो, नब्बे एकम नब्बे, कितना बचा आपके पास 45। तो आप कहोगे सर ये नब्बे एकम नब्बे और बचा कितना था 45। अब इन दोनों में देखो बड़ा कौन है, नब्बे, ये नब्बे आगे आ गया, यहाँ पर 45 आ गया। अब वही 45 में फिर किसका भाग लगाना है, नब्बे का, पैंतालीस दूना नब्बे, क्या बच गया ज़ीरो, क्यों घटाते हैं तो यहाँ पर शून्य बचा, नब्बे में से नब्बे गया तो, तो यहाँ पर आ गया पैंतालीस इंटू दो प्लस ज़ीरो। अब आप कहोगे सर ये शेषफल हमको क्या प्राप्त हो गया, शून्य प्राप्त हो गया, यानी शेषफल आपको जीरो प्राप्त हो गया। और शेषफल जैसे ही जीरो प्राप्त होता है तो आप कह दोगे कि जो ये वाला नंबर है आगे आगे वाला, जिसको हमने ये 135 से 90 है, 90 से 45 तक पहुंच गए, तो यही आपका क्या होगा एच सी एफ। तो यहाँ पर लिखेंगे अतः एच सी एफ बराबर कितना हो गया 45। आपसे एच सी एफ ही पूछा था उसने, तो हमने इजी गोइंग तरीके से इस प्रश्न को हमने इस तरीके से हल किया। यानी दो नंबर आपको मिलेंगे, वो दोनों नंबर कैसे होंगे, कैसे होंगे आप कह दोगे धनात्मक पूर्णांक होंगे, क्योंकि प्रमेय यूक्लिड का प्रयोग करना है और यूक्लिड की तो लाइन ही धनात्मक पूर्णांक से शुरू होती है, तो धनात्मक पूर्णांक आ गया 225 और 135। जो बड़ा वाला नंबर है उसको ए मान लिया, छोटे वाले नंबर को क्या मान लिया, बी मान लिया। तो आपके पास है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, तो ए ए बराबर बी क्यू प्लस आर, आपने किसका प्रयोग किया, इसका प्रयोग किया, यानी यहाँ पर ए बराबर आपने बी क्यू प्लस आर किया था। अब यहाँ पर ए बराबर 225 लिखा, बराबर बी बराबर 135। अब क्यू और आर यानी भागफल और शेषफल ज्ञात करने के लिए 225 में 135 का हमने भाग लगाया। भाग लगाने के बाद में कितना बच गया आपके पास, 90 बच गया इंटू एक, और शेषफल कितना बचा था यहाँ पर, 90 बचा था, ये 90 आ गया यहाँ पर। और यहाँ पर आपने भाग लगाया 135 में, देखो यहाँ पर 135 में एक का भाग लगा तो बच गया कितना, 90, तो 135 इंटू एक प्लस नब्बे। अब 135 और 90 को उतारा हमने, 135 में 90 का भाग लगाया तो कितने बार, एक बार गया, नब्बे एकम नब्बे, तो 135 में से 90 जब हम माइनस करेंगे तो 45 आएगा। देन हमने यहाँ पर 45 लिखा। अब 45 को भी डिवाइड करना है 90 से। अब 90 में जब 45 को जब डिवाइड करेंगे तो 2 बार मल्टीपल हो जाएगा ना, मल्टीप्लाई 45 को 2 से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 90 आएगा, और 90 शेषफल यानी जो आपके पास बचा क्या, 0 बचा, और 0 बचते ही जिस जगह 0 आ जाता है वहाँ पर हमको एच सी एफ प्राप्त हो जाता है। तो ये वाला जो नंबर आता है वो एच सी एफ होता है, और इसको कितना 45, तो 45 इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। इस तरीके से हमने पहला वाला प्रश्न पूरा किया। ऐसा नहीं है कि ये तीन स्टेप गया, हो सकता है आप दस स्टेप चले जाएं, हो सकता है एक स्टेप में सवाल हो जाए। हमको क्या लाना है यहाँ पर, शेषफल जीरो लाना है, और शेषफल जीरो आते ही आप इजी गोइंग उस प्रश्न को बहुत सरलता से आप हल कर लोगे और सीधा सीधा कह दोगे कि ये क्या है, एच सी एफ है। तो प्यारे विद्यार्थियों, मेरा मानना है कि ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अभी तो हमारे पास दो प्रश्न और हैं, क्योंकि इस, इस ही प्रमेय के अनुसार हमें सारे प्रश्न हल करने हैं। आगे बढ़ते हैं, इसका सेकंड वाला क्वेश्चन, सेकंड वाले क्वेश्चन की हम बात कर रहे हैं, वही सेकंड वाला क्वेश्चन हल लिखकर सेकंड वाला क्वेश्चन लिखेंगे या सॉल्यूशन लिखेंगे सेकंड। फिर we know that यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से क्या कहती है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या कौन सी क्यू और आर विद्यमान है जहां पर ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ये आपने लिख दिया। अब यह लिखने के बाद मैंने कहा था इसमें दोनों में बड़ा नंबर कौन है, तो आप सीधा सीधा कह दोगे सर ये अड़तीस हज़ार दो सौ बीस बड़ा है और एक सौ छियानवे क्या है, छोटा है। तो इस बड़े को तो ए मान लेते हैं हम और छोटे को क्या मान लेते हैं, बी। अब यूक्लिड विभाजन प्रमेय का बोलती है ए बराबर B Q plus R, A का मान कितना है अड़तीस हज़ार दो सौ बीस बराबर बी, बी का मान कितना है वन नाइन्टी सिक्स, एक सौ छियानवे। अब भाग लगाना है तो लो वन नाइन्टी सिक्स में का भाग किस में लगाना है, अड़तीस हज़ार दो सौ बीस में। अब एक सौ छियानवे का भाग जब अड़तीस हज़ार दो सौ बीस में लगाएंगे तो ये एक सौ पचानवे बार जाएगा, ये याद रख लेना थोड़ा सा। एक सौ पचानवे को जब एक सौ छियानवे से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा अड़तीस हज़ार दो सौ बीस, और जब इसको घटाएंगे तो शेषफल क्या आ जाएगा, जीरो। तो एक सौ छियानवे भागफल वन नाइन्टी फाइव, तो यहाँ पर आ गया इंटू एक सौ पचानवे प्लस जीरो। अब जीरो आते ही शेषफल जीरो आते ही तो यहाँ पर सवाल समाप्त। और सवाल समाप्त होते ही आप कह दोगे कि सर अतः एच सी एफ बराबर कितना हो गया वन नाइन्टी सिक्स। ये एच सी एफ आपको यहाँ पर प्राप्त हो गया। तो आपने ये सेकंड वाला क्वेश्चन किया, तो आप यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं सवालों को, कोई सवाल कठिन नहीं है। बस एक बार ये दो लाइनें याद है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जो बड़े वाला नंबर है, जो बड़ी वाली संख्या उसको ए, छोटी वाली संख्या को बी। अब आपको बी में ए का भाग लगाते ही चले जाना है जब तक कि शेषफल क्या नहीं आ जाए, जीरो नहीं आ जाए। शेषफल जीरो आया और अपना काम हुआ, अपना सवाल सोल्व हुआ। इस तरीके से हमने इस प्रश्न को बड़े आसानी से हल किया। बताओ इसमें कोई प्रॉब्लम? ये तो आपको लिखनी ही पड़ेगी। अगर आप कई बार नहीं लिखते बच्चे, वो टीचर दे देते हैं चलो ठीक है, इन बच्चे ने ए बराबर बी क्यू प्लस आर लिखा, लेकिन आपको इसकी जो इबारत है वो आपको लिखनी है, प्रमेय को आपको लाइन टू लाइन यहाँ पर प्रदर्शित करनी है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा। इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात कर रहे हैं यहाँ पर, वो है आठ सौ सड़सठ में दो सौ पचपन, यानी दो संख्या आपके पास, बड़ी वाली संख्या तो हो गई आठ सौ सड़सठ, बड़ी है दो सौ पचपन, छोटी है। तो जैसे ये दोनों नंबर आते हैं, बड़े वाले को बड़े में लिखते हैं, छोटा छोटा, और ये चिन्ह लगा दिया हमने, जिससे कि हमने ये पहचान सुनिश्चित कर ली कि ये ए मान लेंगे इसको और इसको कितना मान लेंगे बी। है क्या ये दोनों दो धनात्मक पूर्णांक है। अब आप कहेंगे कि सर यूक्लिड विभाजन प्रमेय के लिए कहा है, तो हम यूक्लिड विभाजन प्रमेय के अनुसार इस सवाल को हल करेंगे। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का क्या कहती है कि दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर एक ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या क्यू और आर विद्यमान है जहां ए बरा जहां या की ए बराबर बी क्यू प्लस आर. अब आप क्या करोगे, यहाँ पर ए की जगह तो बड़े वाला नंबर लिख लो, ये ए बराबर बी क्यू प्लस आर. अब ए ए कौन है भाई साहब, आठ सौ सड़सठ, ये आठ सौ सड़सठ। बी कौन है, दो सौ पचपन। बता रखा है आठ सौ सड़सठ में दो सौ पचपन का भाग लगाएंगे, ये दो सौ पचपन और ये कितना है आठ सौ सड़सठ, भाग लगाओ। वैसे देखो ये ढाई सौ दूना पाँच सौ साढ़े सात सौ, यानी तीन बार, कितनी बार जाएगा, दो सौ पचपन इंटू तीन करके देख लो, पाँच तीन पंद्रह पाँच हासिल का एक, पाँच तीन पंद्रह एक, सोलह के छः हासिल का एक, और तीन दूना छः एक सात, सात सौ कितना आ गया यहाँ पर, आप कह देंगे सर सात सौ पैंसठ आ गया, तो ये मैंने लिखा है यहाँ पर सात सौ पैंसठ, कितना दो जीरो एक सौ दो, तो आपके पास भागफल तो क्या आ गया तीन इंटू तीन प्लस शेषफल कितना आ गया एक सौ दो। अभी जीरो नहीं है, अब आगे बढ़ेंगे, ये दो सौ पचपन और एक सौ दो को हम सेपरेट करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर दो सौ पचपन और ये आ गया एक सौ दो। अब एक सौ दो का भाग लगाएंगे दो सौ पचपन में, तो एक सौ दो एकम एक सौ दो, एक सौ दो दूना दो सौ चार, दो बार जाएगा ये दो सौ चार, कितना बचा एक पाँच, इक्यावन बच गया। तो यहाँ पर आ गया आपके पास एक सौ दो इंटू दो प्लस इक्यावन। आपने यहाँ पर निकाल लिया कि शेषफल सर आपके पास इक्यावन बचा, तो आपने शेषफल को शेषफल की जगह रख दिया। भागफल कितना था यहाँ पर दो बार, तो यहाँ पर दो लिख दिया। अब इन दोनों में देखो बड़ा कौन है एक सौ दो, ये एक सौ दो आ गया, ये कितना आ गया फिफ्टी वन। आप फिफ्टी वन का भाग लगाएंगे किसमें, एक सौ दो में, ये वन हंड्रेड टू में फिफ्टी वन को डिवाइड करेंगे तो फिफ्टी वन वन जा फिफ्टी वन, फिफ्टी वन टू जा one zero two, one hundred two, then minus करेंगे तो क्या आ गया ज़ीरो आ गया। तो आपके पास आ गया fifty one into two plus zero. अब जीरो आते ही तो मामला समाप्त, समाप्त होते आप लिख दोगे अतः एच सी एफ बराबर कितना हो गया आपके पास, एच सी एफ बराबर सीधा सीधा निकाल लो कितना है 51। तो ये आपके पास यहाँ पर आंसर प्राप्त हो गया। यानी कि बहुत इजी प्रश्नावली है, <coughs> बशर्ते ये दोनों लाइनें आपको याद हो, दोनों लाइनें याद है। ए जो संख्या दे उसको बड़ी मान लेंगे, बी वाली को छोटी मान लेंगे, छोटी में बड़ी का भाग लगाते जाएंगे। कब तक भाग लगाते जाएंगे, जब तक आपके पास जीरो नहीं आ जाए शेषफल। और जीरो आते ही जो ये बी वाला नंबर था इसी को हम बोल देंगे, क्या बोलेंगे कि सर ये क्या है, ये हमारा एच सी एफ है। तो इस तरीके से हमने ये पहले प्रश्न में तीन प्रश्न थे, इन तीनों के हमने लाइन टू लाइन हमने क्या निकाल लिए, एच सी एफ ज्ञात किया। अब बढ़ते हैं इसका क्वेश्चन नंबर दो। अगले क्वेश्चन की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो। आपको लगेगा सर ये अटपटा सा प्रश्न है, किस तरीके से हम करें, लेकिन आपको विधि मैंने आपसे कह रखी है, विधि कौन सी भी बात कर रहे हैं हम, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम बोल दो चाहे प्रमेय का बोल दो, उस पर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर कहा गया कि दर्शाइए कि कोई धनात्मक विषम पूर्णांक क्या दे रखा है इसने, दर्शाना है आपको कि ये धनात्मक विषम पूर्णांक कौन कौन से हैं, एक तो ये, ये और ये के रूप का होता है जहां क्यू कोई पूर्णांक है। दर्शाना है। अब दर्शाने के लिए भाई साहब इकलौता ही काम अपने पास कौन, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। अब वो कह रहा है कि धनात्मक वाली बात, ए और बी की कहानी है हमारे पास सीधी सीधी, क्योंकि आ, आपको पता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर होता है, मैंने बता रखा है ए बराबर क्या होता है, बी क्यू प्लस आर, ये ठीक है। अब आप कहेंगे सर ये धनात्मक विषम पूर्णांक, अब ये क्या है, ए और बी, ए और बी के रूप में है। अब आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि यहाँ ए का तो पता नहीं क्या है, दे नहीं रखा, लेकिन आपको यहाँ आइडिया लग रहा है क्योंकि यहाँ पर सिक्स आ रहा है, सिक्स क्यू प्लस एक, सिक्स क्यू प्लस तीन, सिक्स क्यू प्लस पाँच। तो आप कह देंगे सर ये छः क्या है, ये छः बी के रूप में है, क्या है ये बी, हमने आइडिया लिया है। और ये आर है यानी शेषफल क्या है, एक है, तीन है और पाँच है। तो ये आपने आइडिया लेते ही आप समझ जाओगे कि आप ए को तो धनात्मक विषम पूर्णांक मान ही लेंगे और बी कितना आपके पास निकल के आ रहा है, छः। हमने देखा है यहाँ से, कहाँ से निकाला, इस प्रश्न से निकाला है। तो यहाँ पर लिखेंगे हल लिखकर, हल लिखकर माना ए, हम ए को क्या मानेंगे, धनात्मक, क्या मानेंगे, माना ए एक धनात्मक विषम पूर्णांक है, माना ए एक धनात्मक विषम पूर्णांक है, विषम पूर्णांक है। ये तो हमने लिख दिया। अब b को आपने यहाँ से निकाला है, जैसा कि हमने यहाँ पर प्रयोग करके देखा कि ये b है, तो यहाँ पर लिखेंगे b बराबर कितना हो गया, और b बराबर कितना हो गया छः। ये आपने मान लिया कि b का मान कितना माना आपने छः, तो इसका मतलब ये हो गया कि जो शेषफल है, शेषफल क्या होगा, छः से छोटा होगा। शेषफल किससे छोटा होगा, छः से छोटा होगा, क्योंकि छः होते हैं तो फिर तो उधर गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए जो शेषफल होगा वो क्या होगा, छः से क्या होगा, कम होगा। क्योंकि आपके पास मैंने आपको बता रखा था यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से कि जैसे जीरो से बड़ा आर और ये बी, ये बी है, तो ये जो आर का मान होगा यानी शेषफल होगा, बी का मान कितना निकाल लिया आपने छः, तो ये छः से आर का मान क्या होगा, छोटा होगा। कहाँ तक होगा, जीरो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है, बट छः नहीं होगा। तो आप सीधे सीधे यहाँ पर कह दोगे कि जो आपने प्रश्न, सर आपने प्रश्न हमको दिया है, इस प्रश्न से हमने ए को तो मान ही लिया धनात्मक विषम पूर्णांक, और बी, बी कहाँ से छः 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 यहाँ से हमने लिया, इसको निकाला कि बी ये मान है, और जब बी ये है, बी प्राप्त हो गया, तो बी आर से क्या होता है, बड़ा होता है, तो यानी आर का मान बी से छोटा होगा, यानी शेषफल क्या होगा, छोटा होगा। यही तो मैंने लिखा है यहाँ पर, शेषफल छः से क्या होगा, छोटा होगा। अब छः से छोटा होते ही अब बात करेंगे कि आर का मान यहाँ लिखा हमने नीचे, इसको ऊपर लिखो, अतः आर बराबर जीरो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है, ये होगा। ठीक। अब आपके पास यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से क्या लिखेंगे, हम जानते हैं कि, हम क्या जानते हैं भाई, हम तो ये जानते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, हम जानते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, प्रमेय का से। अब आपको लिखना है वो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, दो धनात्मक पूर्णांक में, दो धनात्मक पूर्णांक ए व बी दिए रहने पर, दिए रहने पर, ए और बी दिए रहने पर एक अद्वितीय पूर्ण संख्या है, ये अद्वितीय पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्याएं क्यू और आर विद्यमान है, विद्यमान है कि a बराबर बी क्यू प्लस आर, ठीक है। अब यहां पर हम देखो छह तरह की बातें करनी पड़ेगी, one two three four five six. अब इसमें पहचानना पड़ेगा कि विषम धनात्मक पूर्णांक कौन सा है, ये है, क्योंकि इस जो छह मान है इसमें सम भी निकलेंगे और विषम भी निकलेंगे। तो सबसे पहले हम पहला ले लेते हैं, हम यहाँ पर जैसे हमने बात की first of all, first of all क्या ले लेते हैं, आर बराबर जीरो ले लें, तो यहाँ पर आर बराबर जीरो ले लेंगे। तो ये देखो इसको ले लेते हैं केस फर्स्ट। केस फर्स्ट में क्या किया, आर बराबर जीरो ले लिया। तो यहाँ पर आपके पास क्या होगा, <coughs> आप सीधा सीधा ये कह दोगे सर कि ए बराबर बी, बी का मान कितना आपके पास छः, बी क्यू प्लस आर क्या ले रखा आपने जीरो, ठीक। अब देखिए ये छः और ये क्यू है, तो यहाँ पर आ गया ए बराबर कितना छः क्यू। अब आपको पहचानना है कि छः क्यू सम है, ये क्या है, विषम है। इसके लिए क्या करेंगे, जैसे छः है, अब ये छः को एक से गुणा कर लो, चाहे छः को दो से गुणा कर लो, तो छः को एक यानी छः को विषम संख्या से गुणा किया तो छः एकम छः, छः को सम संख्या से गुणा किया तो छः दूना बारह। बताओ ये सम ही आया। तो जब सम संख्या को हम चाहे सम से गुणा करें चाहे विषम से गुणा करें तो क्या प्राप्त होगा, सम प्राप्त होगा। तो आप कह दोगे सर कि ये छः ये क्या है, सम है, हिंट के तौर पे लिख लिया, ठीक। इसको दे दिया एक नंबर। इसी तरह केस नंबर सेकंड, आर बराबर कितना लिया हमने एक, तो ए बराबर छः क्यू प्लस एक। अब ये छः क्यू क्या है, <coughs> आप कह दोगे सर ये तो क्या है, सम है, और सम में एक जुड़ा एक क्या है, विषम। जब सम में विषम जुड़ता है तो क्या हो जाता है, वो विषम प्राप्त होता है। जैसे आप देख लो दो में एक जोड़ दो तो कितना हो गया, तीन ही तो हुआ। सम और ले लो, जैसे दस है, इसमें एक जोड़ोगे तो कितना हो गया, ग्यारह। तो आप कह दोगे कि ये वाला जो नंबर है <clears throat> ये दो नंबर वाला, ये क्या होगा, विषम। ये दो नंबर हो गया विषम। इसके बाद में देखो तीसरा case number third, case number क्या ले लेते हैं थर्ड, आर बराबर कितना दो, देन ए बराबर छः क्यू प्लस <coughs> दो। अब छः क्यू तो क्या है सम, और ये दो क्या है सम, सम में सम जोड़ेंगे तो क्या आएगा, सम आएगा। ये सम आ गया, ये तीन नंबर आ गया। अब चौथे नंबर पे देखो केस फोर, वो थर्ड आ गया था, अब आ गया फोर, आर बराबर क्या ले लिया थर्ड, तीन ले लिया, तो ए बराबर छः क्यू प्लस तीन। अब ये सम में विषम जोड़ेंगे, वही कहानी आ गई। सम में जब विषम जोड़ते हैं तो क्या आता है, विषम आता है। तो यहाँ पर कोष्टक में लिख लो विषम, ये हिंट के तौर पे लिख रहे हैं हम, विषम चार आ गया। इसके बाद में केस फाइव, आर बराबर फोर, तो <coughs> क्या होगा, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस कितना आ गया फोर, सम में सम जोड़ेंगे तो क्या आएगा, सम आएगा। ये आ गया पाँच नंबर। इसके बाद में अब देखो केस कितना अपना फाइव आ गया। अब सिक्स, केस सिक्स में देखो आर बराबर कितना ले लिया हमने पाँच, तो ए बराबर छः क्यू प्लस पाँच, ये सम है और ये क्या विषम, जब सम में विषम जोड़ते हैं तो क्या प्राप्त होता है, विषम प्राप्त होता है। यहाँ पर मैंने लिख दिया विषम, ये आ गया छः नंबर। अब आपको क्या चाहिए कि दर्शाना है आपको कि धनात्मक विषम पूर्णांक, धनात्मक विषम पूर्णांक। अब विषम देखो कौन कौन है यहाँ पर, ये तो सम है तो सम को तो लेना ही नहीं है, एक नंबर नहीं लेंगे, ये भी सम है इसको भी नहीं लेंगे, ये भी सम है इसको भी नहीं लेंगे, बचे कौन, ये तो बचा देखो नंबर एक छः क्यू प्लस एक क्या है, विषम है। नंबर दो छः क्यू प्लस तीन, छः क्यू प्लस तीन विषम है। नंबर तीन छः क्यू प्लस पाँच, छः क्यू प्लस पाँच ये भी क्या विषम है। तो फिर वही जो आपकी जो ये हेडिंग लिखी हुई है इसी को रिपीट कर दो, तो यहाँ लिखेंगे अतः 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 धनात्मक विषम पूर्णांक, धनात्मक विषम पूर्णांक क्या क्या है, धनात्मक विषम पूर्णांक समीकरण कौन कौन से, दो चार और छः से, समीकरण दो चार तथा छः से क्या क्या है। दो में क्या है यहाँ पर आपके पास, दो में है छः क्यू प्लस एक, या इधर से आ जाओ चौथे नंबर पे क्या है छः क्यू प्लस तीन, या फिर आ जाओ छः क्यू प्लस पाँच, यहाँ के छः क्यू प्लस पाँच को हम क्या कर सकते हैं, या के रूप का, के रूप का होता है। ठीक, यही आपको यहाँ पर प्रदर्शित करना था। अब बोलो ये तो उससे भी सीधा हो गया। करना क्या है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लिखनी है और आपको ये पता लगाना है, ये छोटी कक्षाओं की कहानी है। मैंने जो बात बताई है सम और विषम, ये कक्षा छठी में और पांचवी में गुरुजी ने बता दिया होगा आपके सर ने कि सम में जब विषम संख्या जोड़ते हैं, ये दो है, दो दो क्या है सम, सम में जब विषम संख्या जोड़ेंगे तो क्या आएगा तीन, अब तीन क्या विषम है तो विषम नियम बन गया। तो यहाँ पर ये इसको लेते हुए हमने इस प्रश्न को बड़े बखूबी से यहाँ पर हल किया, बहुत सरल तरीके से। हालांकि प्रश्न थोड़ा ऐसा लगता है बच्चों को, सर ये बहुत अटपटा सा प्रश्न है, किस तरीके से करें। वहाँ तो ए और बी छाटा आर पी क्यू और आर छाटा आर सवाल हो जाता था, लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा सोचना है। ये वाले दोनों लाइन, अगर ये लाइन आपने सोच ली कि ए बराबर एक धनात्मक विषम पूर्णांक और बी बराबर क्या हो गया छः, क्योंकि आपने यहाँ से छः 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 यहाँ से निकाल लिया छः को बी के रूप में, तो आप कह दोगे कि जो शेषफल होगा छः से छोटा होगा, यानी जीरो हो सकता है, एक दो तीन चार पाँच तक हो सकता है। अब आपने पाँच यानी छः नंबर हो गए, छः केस बन गए, और छः केसों को जब हमने यहाँ पर तुलना की तो हमने पाया सम विषम सम विषम सम विषम, आपको लाना था क्या, धनात्मक विषम पूर्णांक। और अगर धनात्मक समपूर्णांक आ जाता तो ये तीनों गायब हो जाते और जो बच रहे हैं ये छः क्यू, छः क्यू प्लस दो, छः क्यू प्लस चार, ये आ जाते। तो इस तरीके से हमने इस प्रश्न को यहाँ पर बहुत सरलता से हमने यहाँ पर इसको हल किया है। और जो ये तो हमने विषम वाली बात की, सम वाली बात भी इसी अगले प्रश्न के साथ करेंगे। जो ये प्रश्न नंबर दूसरा था, तीसरा और चौथा वाला जो प्रश्न आएगा वहाँ पर इसका या विषम था वहाँ पर सम की बात करेंगे। तो मेरा मानना है कि आपको ये प्रश्न अच्छे से समझ आ गया होगा। इसको एक दो तीन बार आप पहले इसको समझें, फिर आप बिना देखे करें। जहाँ पर भी आपको डाउट हो कि सर को, सर से यहाँ पर दोबारा पूछना तो जो हमारी डाउट सेशन होगा वहाँ पर आप मेरे से पूछ सकते हो। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न की बात करें, प्रश्न की इबारत थोड़ी बड़ी है लेकिन हम उसको बिल्कुल ऐसा इजी कर देंगे, अभी देखना आप। प्रश्न में कहा कि किसी परेड में, अब आपने देखा होगा सेना की परेड देखी होगी जो दिल्ली के लाल किले पे जो हमारे राष्ट्रीय पर्व के दिन बिल्कुल वहाँ से गुजरती है और वहाँ से पूरा भारतवर्षी के आप ही तो पूरा पूरा वर्ल्ड हमारे पंद्रह अगस्त को यानी स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस की परेड को देखता है। वहाँ पर आपने देखा होगा परेड करने वाले सैनिक भी होते हैं और वहाँ पर हमारे सेना का जो सेना के जो वाद्य यंत्र है और वो बैंड वादक जिसको हम बोलते हैं, तो यहाँ पर 616 सदस्य वाली एक सेना की टुकड़ी है जिसमें 32 सदस्यों वाला एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। बत्तीस सदस्य वाले तो बैंड बैंड वाले हैं और 616 क्या है, सदस्य है। मार्च करना है यानी आपको उनको परेड करनी है। दोनों समूह को समान संख्या वाले स्तंभ में मार्च करना है, समान संख्या रहनी चाहिए स्तंभ में <coughs> और परेड करनी है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या होगी? अब ये क्लूज मिल गया आपको यहाँ पर, ये अधिकतम संख्या आते ही आप यहाँ पर समझ जाओगे कि क्या निकालना है आपको, एचसीएफ निकालना है। बस इतना सा आपको पता चल लगा और आपको एचसीएफ निकालना, संख्या 616 और कितनी है, 32 है, तो आप यहाँ पर एचसीएफ निकाल लो और जो एचसीएफ आएगा वही क्या होगी जिसमें मार्च कर सकते हैं, वही आपको अधिकतम संख्या ज्ञात करनी स्तंभों की। तो जो एचसीएफ होगा वही अधिकतम स्तंभ की क्या होगी, संख्या होगी। तो एचसीएफ का हमने पता लगाते ही अब हम इसको कैसे इसको सेपरेट रूप में लिखेंगे, तो यहाँ पर प्रश्न से लिखेंगे कि सेना में जो आपके पास जो दो समूह हैं, एक तो बैंड वाला समूह और एक जो परेड करने वाले जो समूह है, उन की संख्या क्या होगी। तो आप यहाँ पर बताओगे कि जो परेड में 616 सदस्य वाली एक सेना की आर्मी टुकड़ी, तो यहाँ पर आ जाएगी एक सेना की आर्मी टुकड़ी आर्मी टुकड़ी कितने 616। और एक आर्मी का बैंड यानी एक आर्मी का या बैंड की टुकड़ी बोल दो क्योंकि बैंड में 32 है, ये कितने हैं 32 है। 616 और 32 आपके पास यहाँ पर है कुल सदस्य 616 और 32। अब आपको क्या निकालना है, अधिकतम संख्या निकालनी है। और अधिकतम संख्या निकालने के लिए यानी हमें स्तंभ की अधिकतम संख्या ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर लिखेंगे हमें स्तंभ की अधिकतम संख्या ज्ञात करनी है, अधिकतम संख्या ज्ञात करनी है, अधिकतम संख्या ज्ञात करनी है। अब अधिकतम संख्या ज्ञात करने के लिए क्या निकालना पड़ेगा, अतः क्या निकालेंगे हम, एचसीएफ ज्ञात करेंगे। अतः हम इसके लिए क्या करेंगे, अधिकतम संख्या के लिए हमको एचसीएफ निकालना पड़ेगा। अतः अधिकतम संख्या ज्ञात करनी है, अतः एचसीएफ ज्ञात करना होगा। अब एचसीएफ के लिए आपके पास प्रमेय है और वो कौन सी है, यूक्लिड। तो यहाँ पर लिखेंगे हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से लिखेंगे, यहाँ पर लिखना पड़ेगा प्रत्येक सवाल में दो धनात्मक पूर्णांक, दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर, ए और बी दिए रहने पर क्या धनात्मक पूर्णांक थे, कौन कौन थे, एक तो ए था और एक क्या था, बी था। दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या, ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या क्यू और आर विद्यमान है, विद्यमान है कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर। अब पहले हमने बात कर चुके हैं हम बड़ी वाली संख्या, यानी आपके पास 616 बड़ा है और 32 क्या है छोटा, तो ये इसको तो ए मान लेते हैं, इसको क्या मान लेते हैं, बी मान लेते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे ए बराबर क्या आ गया आपके पास, B Q plus R, A 616, B आपके पास 32। अब भाग लगा दें हम, ये आ गया आपके पास 32 616 में, 32 से कम 32, कितना बचा? आप कहेंगे सर यहाँ पर बच गया, देखो नौ, एक उधार चले गया था पाँच, दो उनतीस, ये सिक्स, दो सौ छियानवे। अब दो सौ छियानवे में भी आपके पास बच रहा है तो यहाँ पर भाग लगाएंगे नौ बार, यहाँ पर नौ बार जाएगा, नौ दून अट्ठारह के आठ, हासिल का एक, और नौ तीस सत्ताईस और एक अट्ठाईस, तो आठ दूना सोलह आठ बचा आपके पास, ये उधार चले गया था आठ ही बचा। तो यहाँ पर आप कह दोगे कि सर आपने बत्तीस का जब भाग लगाया छः सौ सोलह में, तो बत्तीस का जब छः सौ सोलह में भाग लगाया तो भागफल आपके पास आया उन्नीस और शेषफल कितना बचा आठ। अब इन दोनों में से सेपरेट करेंगे, बत्तीस आ गया आगे, आठ रह गया यहाँ पर। अब आठ में लगाएंगे यानी आठ का भाग लगाएंगे किसमें, बत्तीस में, आठ चौक बत्तीस, कितना बचा शेषफल, ज़ीरो बचा। तो ये आठ इंटू चार प्लस ज़ीरो। अब ज़ीरो आते ही आप कह दोगे सर एच सी एफ प्राप्त हो गया हमें, तो यहाँ पर लिखेंगे अतः एच सी एफ बराबर कितना हो गया आठ। एच सी एफ हमने क्या प्राप्त कर लिया यहाँ पर, आठ प्राप्त कर लिया। तो आप कहोगे कि जो मार्च करने के लिए अधिकतम स्तंभों की जो संख्या होगी, यहाँ पर लिखेंगे अतः आ, मार्च अधिकतम स्तंभों की संख्या, या ऐसे लिखो <coughs> अतः मार्च करने के लिए के लिए अधिकतम स्तंभों की संख्या की संख्या बराबर आठ होगी। कितनी होगी प्यारे विद्यार्थियों, आठ होगी। इस तरीके से हमने इस सवाल को बड़े बखूबी से हमने इसको पूरा किया। और ऐसा कुछ भी नहीं है क्योंकि सवाल में कोई आ, हम हमने ज़्यादा इसको बड़ा कर दिया नहीं, इतना तो आपको वहाँ पर सवाल को हल करना पड़ेगा। इस सवाल में दो ही बातें इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये पता लगाना है कि एचसीएफ निकालना है कि एलसीएम निकालना है। दूसरी बात, आपने अधिकतम आते ही तो आप कह दोगे सर हमको तो एचसीएफ निकालना है। अब एचसीएफ के लिए तो आपके पास प्रमेय है और वो प्रमेय का क्या नाम है, प्रमेय आपके पास यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, यानी दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या क्यू और आर विद्यमान है कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर. अब ए और बी आपको छाटना है, छः सौ सोलह बड़ा है और आपके पास बत्तीस क्या है, छोटा है, तो छः सौ सोलह को ए के पास भेजो और बत्तीस को बी के पास भेजो और क्यू और आर आपको भाग लगा के निकाल लो। क्यू बोले तो क्या हो गया भागफल और आर बोले तो शेषफल। भाग लगाया, एक बार भाग लगाया, उन्नीस बार गया, शेषफल बचा आपके पास कितना था, आठ बचा। तो यहाँ पर आ गया बत्तीस को उन्नीस से गुणा किया, यानी यहाँ पर आ गया बी इंटू क्यू प्लस शेषफल आर, तो आर की जगह कितना आठ लिख दिया। अब बत्तीस और आठ में बत्तीस आगे आ गया, आठ पीछे आ गया। अब वही आठ में बत्तीस, आठ का भाग बत्तीस में लगाएंगे तो आठ चौक बत्तीस, शेषफल आ गया जीरो। अब जीरो आते तो हम कह देते हैं कि भाई ये इसका यही मामला समाप्त है। और यहाँ पर जो ये <coughs> आपके पास बी वाला कंसेप्ट है ये क्या होगा, एच सी एफ होगा। इस तरीके से हमने मार्च करने के लिए जो आर्मी यानी जो सैनिक मार्च पास्ट करेंगे, परेड करेंगे, उसके लिए अधिकतम जो स्तंभ की जो संख्या होगी वो अधिकतम स्तंभ की संख्या कितनी होगी, आठ होगी। इस तरीके से हमने इस प्रश्न को आसानी से यहाँ पर हल किया। प्यारे विद्यार्थियों, आज का जो हमारा जो ये आ, क्लास थी, ई क्लास थी, उसके अंदर हमने इस प्रश्नावली का एक दशमलव एक के तीन प्रश्न, फर्स्ट के तीन प्रश्न, सेकंड प्रश्न और थर्ड प्रश्न, यानी पांच प्रश्नों को आज हमने हल किया है। कल भी हमने पांच ही परिभाषाओं को समझा था, आज भी हमने पांच ही प्रश्नों को हल किया है। इन प्रश्नों को आप लाइन टू लाइन समझते चलें। जहां पर भी आपको डाउट्स लगे वो डाउट सेशन में आप मेरे से पूछिए, मैं आपके लिए बिल्कुल डाउट सेशन लेकर मैं आपके बीच उपस्थित रहूँगा। प्यारे विद्यार्थियों, तो आज के लिए इतना ही। Thank you.